खूश है इनसे आप पर? जी माशाला बहुत ज्यादा खूश हूँ कितनी देर होगी शादी को? तीन मन्त इस्राम ने जो खूख दी है औरत को क्या वो ना काफी है? नहीं वो काफी है आप शादी शुदा है? जी जी यह रजबना आपके? जी जी पूरी आज़ाद नहीं उठाने चाहिए यह तो कोई तरीका नहीं आप क्या चीज मांग रहे हैं हमें पूरी अज़ाद ही हर चीज किया जो हम किसी इसमें नहीं जा सकते हर फील्ड में औरते हैं हर काम कर रहे हैं अगर हमने कुछ करना है तो हमें इसलाम के साथ चलना होगा असलाम अलेकुम जी मेरा नाम अली शेर और आप देख रहे हैं पिंजाब यूरो टीवी जिस तरह आपको पता जी आठ मार्च है फैमिनिजम डे है पूरी दुनिया में इसे मनाया जाता है औरतों को लेकर और पाकस्तान में भी ये क्रीबं तीन चार साल हो गया है इस क्या समयती है अर बेलखुस हमारी जो औरते हैं इसलाम ने जो उन्हें हकूप दी है वो ना काफी है यह वो इन से मुत्मिन हैं तो हम लोगों से बासित करते हैं फैमिनिजम आरा है 8 मार्च को ठीक है आप क्या समयती है कि हमें ये इसे अलिबरेट करना चाहिए जिस तरीके से हमारे माशरे में अब 3-4 सालों से सेलबिड कर रहे हैं? नहीं, मैं तो उसके नहीं समझती सही. क्योंकि हमें इसलाम ने खुछ सारे हकुक दिये हैं, किसी चीज पर नहीं हमारे पर. तो पिर हम किस चीज के लिए कार रहे हैं? किस चीज के अजादी चाहिए हो? यह जो मेरा जिसम, मेरी मर्जी वगरा वगरा कि इन्होंने लिखे होते हैं उपर, यह तो कोई तरीका ठीक है है, हकुक मांगने का? नहीं, यह तो कोई तरीका नहीं, आप क्या चीज मांग रहे हैं? हमें पूरी अजादी हर चीज़ किया जहां होने हम किसी इसमें नहीं जा सकते हर फील्ड में औरते हैं हर काम कर रही हैं तो फिर क्या है इसलाम ने जो चुक दी उससे आप खूश है, कि आपके रहें भी आप और आप ह किया समझें इसलाम के प्युव hypocr Truth लाख आपकुम में सार प्राइम ही। बिल्कुल इसलाम ने जो अजादी दी है वो हमारे लिए सबसे बेस्ट है अगर हम मेरा जिसन मेरी मज़ी करेंगे तो इसका मतलब है हम इसलाम से पहले की जिन्दगी में चले जाएंगे हम उस तरकी को पहुंची नहीं सकते जो इसलाम ने हमें दी है आप सैटिसफाइड है यहां पे पाकिस्तान में के यहां पे औरतों को वह तमाम हकूख मिजसर होने चाहिए अगर औरत अपने हकूख के लिए फुद चाहती है ना कि उसको अपने तवफ़फ़ करना है अगर वह खुद को एक्सपोस करेगी तो पिर उसको कोई तवफ़फ़ नहीं मिलेगा यह जो औरतें यह स्लोगन उठा के आती है आठ मार्च वाले दिन उनको को मैसी देना चाहे नहुद कर ने अपने खुद करना चाहती है तो अब इसलाम के विख से ही तरकी कर We op किसी भी मगरवी माशरे को लेकर तरकी नहीं कर सकते वहां के माशिरे ने हमें जितनी बरबादी देनी थे वो देजू के हैं. अब अगर हमने कुछ करना है तो हमें इसलम के साथ चलना हुगा. नहीं भी कोई भी नहीं. तो जो इसलम ने हमें फ्रीडम दिया हुआ है, वो काफ़ हमरे लिए है. तो आदेपास की किताब इठाए और अधाइश को उठाए और उसमें जो भी इस्वाम अजया ने हमारे लिए दिये हुए वह आलहा हमारे लिए काफिया है मेरा ख्याय है कि हमें यह हमारा दिसमर हमारी मर्जी वालों को ना बद कर देदा है इसलाम ने जो रूक दिये हैं वह आप समझती ल policymakers है अपσशना नहीं होना इसलाम ने जो हमें दिये हैं उठीज्य यह पूले ने वह Trans یہ एले कि एक इन्सान की उड़ा से सारी दुनिया बनाम होती है एक उरद अगर नहीं ठीक तो इसके वज़े से सारी और इन मांदगी कर रही है कुछ ठीक भी है और कुछ नहीं भी ठीक किस इसाब से आप समझेती हैं कि यी जो हकूख वो मिलने चाहिए थे जो आज तक अरत को नहीं अब जैसे कुछ ओरते हैं जो नहीं इतना पड़ी हुई उनके घर वले साथ नहीं देते उन बिचारियों पे तो जुलम हो रहा है जो पड़ी लिखी है वो निकलाती है बाइर हम ज्यादा पड़ जाते हैं और इसलाम से हम दूर हो जाते हैं आप समझते हैं कि इसलाम ने जो जो अजाद नहीं ना उन्हें उठाने चाहिए और जो अजाद ना उन्हें नहीं यह उपर लिखा हो कि मेरा जिसम मेरी मर्जी उठाने चाहिए नहीं यह नहीं उठाने चाहिए अच्छा आप शादी शुदा हैं जी मैं शादी शुदा हैं यह हजबन हैं आपके जी अच् आगे भी खुशी रखेंगे? जी खुशी रखोंगा. चले, बहुत शुक्री है आपके टाइम का जी. आप मुसल्मान है, इसलामी जमुरिया पाकसान में रहते हैं, क्या आप समयती हैं कि ये तरीका कार दुरूस्त है? जी बिल्कुल भी निस दुरूस्त. इसलाम ने जो हमारे लिए? जी, कार्फू. ठीक. क्या आप मैसी देना चाहिए उन्हा उर्तों को जो इस दिन को इस तरह बैनर्स उठाके बाहर आती हैं और अपना मतालबा करती हैं? बाहर तो आने हैं नहीं चाहिए. आप खुश हैं इसलाम ने जो हकुक दी है? जी. नहीं, मेरे ख्याल अगर इसलाम ना होता तो आज हम उड़ते भी ना होती हैं. क्या वाकी ओरतों को पाकिसान में अखूक में असर नहीं है? नहीं, इदर तो हर चीज में असर है. अच्छी दिस टोटली रिडिकलिकलिस. वेकर आच्छी आम आलसर फों मलेशिया हैं यहां पाकिसान में जिस लिएजा तो यहां पर ज्यादा अध़ यहां ज्याद आजादी है. यही मैसी देना चाहता हूं कि जतनी भी ओरते हैं ना वो पर्दे में रहें तो ज्यादा बेतर है. और यह Тो टो टोली मनलब इसलामी फोग आ कि मेरा जिसम मेरी मर्जी यह तोली आउट अप कंट्र और इस पे नहीं होना चाहिए इस यह चीज कंसेप्ट जो बिलकुर रॉंग है नहीं अच्छा तरीका नहीं है अपने मांगने का राइस इसलाम ने जो हकूक दी है औरत को आप समय थी हैं कि वो काफी हैं कि या मजीद होने चाहिए नहीं हो मारे ना फैंबल के बहुत चाहेंगी उना वरतों को जो इस दिन को मेरा जिसम मेरी मर्जी से मताबक देती हैं और कहती हैं कि हम इस तरह हकूक मांगने चाहिए यही अल्ला ताला के मुताबक जिन्दगी को जारे और उसी में इजज़त है इसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए इसलाम ने जो हकूक करा इस नी करते हैं के इस किसम के जो बैनर अठाक के बाहर सटकों पर आना घ्राट वी यह इस तरीका काओर ने शब्सक्राइग रहाे खुक महले को एससा नहींना चाहिए असलाम ने जो हकोग दिए और समेंगे के वह काम है नहीं, काम नहीं हैं. हमें इस्लाम के बताईवे हकोगे मताबिक जिंदगी गुसारनी चाहिए. फिर ही हम उखुशाल जिंदगी गुसारेगे. नहीं हमें यह है का पड़्दे का ख्यार रखना चाहिए और बस ठीक आप शादी शुदा है जी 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 इनुने आपको तमाम हुकुक दिये हैं आजी बिलकुल दिये हैं और इसलाम ने जो हकुक अरुट को दिये उसमें आप खूश हैं आप खूश हैं आजी बिलकुल है तो यह जो आपने थोड़ दर पहले बात की ना कि मेरा जिसम मेरी मर्जी भीएंगा मुसलम मैजे मुसलम मतरे मेरी सिस्टर भी आइफ वाइमली भी है औरत का सबसे बड़ा हुसन उसकी शरम यह जी बिलकुल और तो औरत हया में रहे पर्दे में रहे तो वह खूब तू चलें आप क्या मैसी देना चाहेंगी उन अवरतों को जो इस तरह के बैनर्स लेके बाहर आती है मैं उनको यही बोलोगी कि अपने पर्दे का ख्यार रखे मास बिलकुल गलत है यह नहीं होना करें हमारे असलाम हमारे नभी की जो लाइफ है हमारे सामने मुजूद है उनकी किसी किमी कंजाइश नहीं यह किया समझीते हैं कि हमें पकिटान में होकूद का असल नहीं है उरतों को नहीं प yang क具 अकूद है उरतों को वी तो जहां तक मेरा ख्याल है नहीं करते है विलकुल मेरा जिसाम अचुन मेरी मद्जी लाइक को रहा हम इस चीज़ की नफिक सबने अजाज़त दिया तो आ रही है ना आप क्या समझती है कि यह जो चैंदा ओरतें बाहर निकलती है यह आपकी नमाइंदगी कर रही है नहीं यह कोई टीका का नहीं है नमाइंदगी करने का और नहीं अगर इस तरह है मेरा जिसम मेरी मर्जी तो बिल्कुल भी एक समझ न में हुरत को पूरे हुकूब दे रखे हैं और डैट इस इनाफ फॉरसर इससे भड़के अगर कोई यह कर रहा है यह से इस चीज़ को आगे कोई और यह लेकर चल रहे हैं तो मैं इस चीज़ को जह लिए ठीक बोलूंगी यह कोई फेमिनिजम यह इस तरह से कोई कुछ नही किया झाले उन बोलूंगी